नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ ये कच्चे आम की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यूनिक रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। यूँ तो हम गर्मियों में कच्चे आम से कोई ना कोई रेसिपी अपने घर पे बनाते ही हैं, बट ट्रस्ट मी ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि आपका मन इसे बार-बार बना के खाने का करेगा और मात्र दो मिनट में ये रेसिपी बन भी जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए यहाँ पर तीन कच्चे आम। तो मैंने तीन मीडियम साइज़ के कच्चे आम लिए हैं, जिसे अमिया या कैरी भी कहते हैं। ये वज़न से पूरे 400 ग्राम है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पिलर से इसका जो छिलका है उसे हटा देना है। तो इसे हम छील लेंगे। तो सारे आमों को मैंने यहाँ पर छील लिया है। अब इन्हें हम पीसेस में कट करेंगे। तो इस तरीके से आपको इन्हें काट लेना है, यानी कि जो इसकी गुठली है उसे तो हम फेंक देंगे और इसके ऊपर का जितना भी गुदा है, पल्प है, इसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से मैं इसे काट लूँगी। अब जो ये बड़े-बड़े पीसेस हैं इन्हें आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो सारी अमियों को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से यहाँ पर काट के तैयार कर लेते हैं। तो देख सकते हैं मैंने इन्हें छोटे-छोटे टुकड़ों में यहाँ पर काट लिया है। ये देखिए आप, बिल्कुल इस तरीके से इन्हें आपको काटना है। अब हम एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे सारी कटी हुई अमियाँ। इसी के साथ दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए थे जिन्हें बड़ा-बड़ा काट लिया है, ये डाल देंगे। और मुट्ठी भर डालेंगे इसके अंदर हम हरा धनिया, इसे अच्छे से वॉश कर लें फिर ही डालें। और मुट्ठी भर ही मैंने ली है यहाँ पर पुदीने की पत्तियाँ, तो ये पुदीना भी डाल देंगे। अब डालेंगे इसके अंदर हम चार से पाँच ये लाल मिर्च, तो सूखी लाल मिर्च है, इसे टुकड़ों में तोड़ करके लिया है मैंने। अब आठ से दस इसमें लहसुन की कलियां डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच इसके अंदर हम काला नमक डालेंगे और आधी छोटी चम्मच ही डाल देंगे सफ़ेद नमक। सारी चीज़ों को बैलेंस करने के लिए एक छोटा चम्मच डालेंगे चीनी। और अब आप सारी चीज़ों को अच्छे से यहाँ पर ग्राइंड कर लें और इसका पेस्ट बना लें। पानी बिल्कुल नहीं डालना है पीसते वक्त। तो देखिए सारी चीज़ों को मैंने यहाँ पे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया लग रही है ये चटनी। तो ये लीजिए दोस्तों, कच्चे आम की ये बहुत ही चटपटी चटनी बन करके तैयार है। मात्र दो मिनट में बन जाती है और इसका टेस्ट इतना बढ़िया होता है कि मन करता है इसे बार-बार बना के खाने का। इस चटनी को आप चावल, पूड़ी, पराठा, रोटी के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगती है। तो दोस्तों अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।